याकूब की पत्री तीसरा ध्याय हे मेरे भाईयों तुम में से बहुत उपदेशक न बने क्यूंकि जानते हो कि हम उपदेशक और भी दोशी ठहरेंगे इसलिए कि हम सब बहुत बार चूक जाते हैं जो कोई वचन में नहीं चूकता वही तो सिध्ध मनुश्य है और सारी दे को भी फेर सकते हैं देखो जहाज भी यद्धिपी ऐसे बड़े होते हैं और प्रचंड वायू से चलाए जाते हैं तो भी एक छोटी सी पत्वार के द्वारा मांजी की इक्छा के अनुसार घुमाए जाते हैं वैसे ही जीब भी एक छोटा सा अंग है और बड़ी बड़ी मारती है देखो थोड़ी सी आग से कितने बड़े बन में आग लग जाती है जीब भी एक आग है जीब हमारे अंगों में अधर्म का एक लोक है और सारी देह पर कलंक लगाती है और भवचक्र में आग लगा देती है और नरक कुंड की आग से जलती रहती है क्योंकि हर प्र पर जीब को मनुश्यों में से कोई वश में नहीं कर सकता। वह एक ऐसी बला है जो कभी रुखती ही नहीं। वह प्रान नाशक विश्च से भरी हुई है। इसी से हम प्रभु और पिता की स्तुति करते हैं। और इसी से मनुश्यों को जो परमेश्वर के स्वरूप में देते हैं। एक ही मुह से धन्यवाद और श्राप दोनों निकलते हैं। हे मेरे भायो ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या सोते के एक ही मुह से मीठा और खारा जल दोनों निकलता है। हे मेरे भायो क्या अंजीर के पेड में जैतून या दाख की लता में अंजीर लग सकते वैसे ही खारे सोते से मीठा पानी नहीं निकल सकता। तुम में ग्यानवान और समजधार कौन हैं। जो ऐसा हो वे अपने कामों को अच्छे चालचलन से उस नम्रता सहीत प्रगट करे जो ग्यान से उत्पन होती है। पर यदि तुम अपने अपने मन में कड़वी डाह और व इतानी हैं। इसलिए कि जहां डाह और विरोध होता है, वहां बखेडा और हर प्रकार का दुश्कर्म भी होता है। पर जो ग्यान उपर से आता है, वह पहले तो पवित्र होता है, फिर मिलंसार, कोमल और म्रदभाव, और दया, और अच्छे फलों से लदा हुआ, और पक् करने वालों के लिए धार्मिक्ता का फल मेल मिलाप के साथ बोया जाता है।